तो प्यारे बच्चों, क्लास 11 के जो भी सामान्य हिंदी के विद्यार्थी हैं उनको हम हिंदी का सिलेबस बताए जा, बताने जा रहे हैं सामान्य हिंदी का। सामान्य हिंदी कौन-कौन पढ़ता है? जो विज्ञान वर्ग से हैं, जिन्होंने फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायो वगैरह ले रखी है, जो एग्रीकल्चर से हैं, जिन्होंने कृषि विज्ञान पढ़ रहे हैं, जो कक्षा 11 में हैं, जो वाणिज्य यानी कॉमर्स पढ़ रहे हैं, ये सब सामान्य हिंदी के विद्यार्थी होते हैं, व्यावसायिक शिक्षा वगैरह के। तो सामान्य हिंदी में अभी हम हिंदी का बता चुके हैं क्लास 11, और यहाँ पे जनरल हिंदी आता है। तो जनरल हिंदी को सिंपल सा हम डाउनलोड कर लेंगे। आप चाहें तो आप मॉडल पेपर डॉट इन्फो पर जाकर के भी डाउनलोड कर सकते हैं ये सिलेबस, ठीक है। तो आ, सिंपल सा आप यहां से भी ऑफिशियल वेबसाइट से भी और वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक हम दे देंगे डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। अब यहां सामान्य हिंदी देखिएगा, समझिए, बहुत कायदे से समझना है। किसी भी एग्जाम में स्कोर करने के लिए उसका सिलेबस समझना और पहचानना बेहद जरूरी होता है, ठीक। सामान्य हिंदी में कक्षा 11 के विद्यार्थियों आपको क्या-क्या पढ़ना है वो समझिएगा। पेपर संपूर्ण तीन घंटे पंद्रह मिनट का होता है, तो तीन घंटे का पेपर मानो पंद्रह मिनट आपको पेपर पढ़ने के निर्धारित होते हैं। हिंदी गद्य साहित्य का विकास और हिंदी पद्य साहित्य का विकास पांच-पांच अंकों में आता है। यहां देखेंगे आप तो आ, हिंदी गद्य पद्य खंड काव्य, खंड का में क्या आएगा, गद्य पद्य खंड काव्य, नाटक और कहानी, खंड खा में संस्कृत निबंध और व्याकरण वगैरह आती है। तो यहां पर आपको हिंदी गद्य साहित्य के विकास में आपको भारतेंदु युग और द्विवेदी युग दो से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, पांच क्वेश्चन आएंगे ऑब्जेक्टिव, और थर्टी परसेंट हो सकता है आपका इस बार एमसीक्यू हो, लेकिन अभी क्लियर बोर्ड ने नहीं किया है तो मैं नहीं कह सकता हूं, क्योंकि 2024 में जो लागू होना है OMR sheet class 11 में लागू होनी है, लेकिन जब तक कंफर्म नहीं होता है तब तक भैया मैं किसी बात को क्लियर, क्लियरली नहीं कह सकता, किसी बात को मैं पक्का नहीं कह सकता। जब 100% श्योर हो जाऊंगा तभी मैं आपको बात बता पाऊंगा कि हाँ ये चीज क्लियर है। तो निन्यानवे परसेंट आपका एक क्लियर है कि OMR sheet इस बार होगी और 30 अंकों के आपके ऑब्जेक्टिव आएंगे, 70 का आपको कॉपी पे लिखना होगा। लेकिन अभी जब बोर्ड ने नहीं कहा है तो हम किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाएंगे, ठीक है। तो आ, फिर आपका काव्य साहित्य का विकास, जिसमें आपको काल विभाजन पढ़ने हैं, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियां, कवि एवं उनकी रचनाएं पढ़नी है। फिर आपको पाठ्यक्रम में निर्धारित जो गद्यांश आधारित, गद्य से गद्यांश आधारित प्रश्नोत्तर आएंगे, काव्य से पद्यांश आधारित प्रश्नोत्तर आएंगे। पांच पांच प्रश्न आएंगे, दस दस अंकों के होंगे, ठीक है। चलो अब यहां देखो, अब यहां देखो, आपको एक कवि का और एक लेखक का साहित्यिक परिचय लिखना होगा। 80-80 शब्दों में दो साहित्यिक परिचय या जीवन परिचय लिखने होंगे, एक कवि का होगा और एक लेखक का होगा। तो दोनों पांच-पांच नंबर में आएंगे, दस दस यानी दस अंकों के आपके जीवन परिचय होंगे दो। और फिर आपको कहानियों का सारांश, उद्देश्य या कहानियों पर आधारित जो प्रश्न आएंगे पांच नंबर का होगा। नाटक पर आधारित जो प्रश्न आएंगे वो पांच नंबर के होंगे। एक एक प्रश्न आएगा, ठीक है, नाटक का। आपको खंडकाव्य नहीं पढ़ना है, ओनली नाटक ही पढ़ने हैं। फिर आपको संस्कृत गद्य का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद होगा और श्लोक का अनुवाद होगा सात सात नंबर में, और दो अंकों का आपका क्या आएगा, लोको। देखो, आप जो सामान्य हिंदी के हैं वो संस्कृत दिग्दर्शिका के संस्कृत प्रश्नोत्तर नहीं पढ़ेंगे। साहित्यिक हिंदी वालों को दो नंबर के संस्कृत प्रश्नोत्तर भी आते हैं। तो संस्कृत में प्रश्नोत्तर आते हैं वो सामान्य हिंदी वालों के लिए नहीं आते हैं, केवल साहित्यिक वालों के लिए आते हैं। सामान्य हिंदी वालों के लिए संस्कृत दिग्दर्शिका मात्र चौदह अंकों की होगी और साहित्यिक हिंदी वालों के लिए अठारह अंकों की होगी, ठीक है। चार नंबर के उसमें दो संस्कृत के क्वेश्चन भी जुड़ जाते हैं। और यहां अब आपके देखिए लोकोक्तियां, मुहावरे दो अंकों में आएंगे, ठीक है। और यहां पर संधि में आपको दीर्घ, गुण, यण और अयादि तीन संधियों से संबंधित तीन नंबर के आपको तीन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेंगे। विभक्ति की पहचान आपको करनी होगी दो अंक की। विभक्ति की पहचान सप्तमी है, प्रथमा है, द्वितीया है, कौन सी है। संज्ञा शब्दों में आपको आत्मन, नामन, राजन और जगत और सरित के शब्द रूप याद करने होंगे। सर्व, इदम और यद के शब्द रूप याद करने होंगे। फिर शब्दों में सूक्ष्म अंतर पढ़ना होगा, अनेकार्थी शब्द पढ़ने होंगे, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, केवल दो शब्द आएंगे। वाक्यों में त्रुटि मार्जन, लिंग, वचन, कारक, काल एवं वर्तनी से संबंधित त्रुटियां आएंगी। तो सामान्य हिंदी की व्याकरण भिन्न है, बाकी चैप्टर लगभग सेम है गद्य और पद्य के। साहित्यिक हिंदी को संस्कृत व्याकरण के साथ साथ हिंदी व्याकरण कायदे से पढ़नी होती है। सामान्य हिंदी वालों को संस्कृत व्याकरण नहीं पढ़नी होती है ज्यादा, नॉर्मली केवल उनको सामान्य हिंदी व्याकरण पढ़नी होती है, ठीक है। काव्य सौंदर्य के तत्व, यहां पर इनको रसछंद अलंकारों में कुछ कम ही पढ़ना होता है सामान्य हिंदी को। जैसे आपको रस पढ़ने हैं, श्रृंगार, करुण, हास्य, वीर, शांत रस पढ़ना है, अनुप्रास, यमक, श्लेष, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, भ्रांतिमान, संदेह, अलंकार पढ़ने हैं। चौपाई, दोहा, सोरठा, कुंडलिया, लक्षण, उदाहरण ये पढ़ने हैं।
और आपको आवेदन पत्र, नियुक्ति आवेदन पत्र, बैंक में ऋण प्राप्त करने के लिए आवेदन पत्र, नगर या गांव की सफाई से संबंधित अधिकारी को प्रार्थना पत्र, तीन प्रकार के आपको पत्र याद करने होंगे। निबंध आपका विज्ञान, वाणिज्य, शिक्षा, कृषि, सामाजिक, राजनीतिक, चेतना पर आधारित, जनसंख्या, पर्यावरण पर आधारित, स्वास्थ्य शिक्षा पर आधारित आ सकता है नौ नंबर में। फिर आपको पाठ्य पुस्तकों में कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं। सामान्य हिंदी वालों को कुछ चैप्टर कम पढ़ने होते हैं, ठीक है। भारतेंदु वाला आपको पढ़ना है, भारतवर्षोन्नति कैसे हो सकती है। महावीर प्रसाद द्विवेदी का महाकवि माघ का प्रभात वर्णन पढ़ना है। सरदार पूर्ण सिंह का आचरण की सभ्यता पढ़नी है। डॉक्टर संपूर्णानंद को शिक्षा का उद्देश्य पढ़ना संपूर्णानंद वाला। राहुल सांकृत्यायन का अथातो घुमक्कड़ जिज्ञासा, राम वृक्ष बेनीपुरी का गेहूं बनाम गुलाब पढ़ना है। सड़क सुरक्षा, गंगा की स्वच्छता, ठीक है। अब काव्य में आपको क्या, क्या पढ़ना है? काव्य में साखी, कबीरदास की साखी और पदावली पढ़नी है। सूर का विनय वात्सल्य भ्रमर गीत पढ़ना है। गोस्वामी तुलसीदास का भरत महिमा, कवितावली, गीतावली, दोहावली और विनय पत्रिका पढ़नी है। कविवर बिहारी का भक्ति ओम श्रृंगार पढ़ना है। महाकवि भूषण का शिवा शौर्य छत्रसाल प्रशस्ति पढ़नी है, ठीक है, इससे ज्यादा नहीं पढ़ना है। और आपको कथा में आपको प्रेमचंद का बलिदान, जयशंकर प्रसाद की आकाशदीप, यशपाल की समय, भगवती चरण वर्मा की प्रायश्चित इत्यादि कहानियां आपको पढ़नी है, ठीक है। फिर आपको जो है नाटक, नाटकों में क्या पढ़ना है? नाटकों में आपको पढ़ना है कुहासा और किरण। कौन कौन जिलों से बच्चे पढ़ेंगे? मेरठ, आजमगढ़, मुरादाबाद, बलिया, रायबरेली, झांसी, सुल्तानपुर, लखीमपुर खीरी, बदायूं, पीलीभीत, इन जिलों के बच्चे जो है कुहासा और किरण नाटक पढ़ेंगे। आन का मान नाटक वाराणसी, लखनऊ, इटावा, बरेली, फर्रुखाबाद, एटा, शाहजहांपुर, उन्नाव और हमीरपुर के बच्चे आन का मान पढ़ेंगे। गरुड़ ध्वज आगरा, गोरखपुर, जौनपुर, फैजाबाद, बिजनौर, फतेहपुर, गोंडा, सीतापुर, प्रतापगढ़, बहराइच और ललितपुर के बच्चे जो हैं वो गरुड़ ध्वज पढ़ेंगे। सूतपुत्र डॉक्टर गंगा सहाय प्रेमी का लिखा हुआ प्रयागराज, सहारनपुर, अलीगढ़, मुजफ्फरनगर, गाजीपुर, मैनपुरी, जालौन, हरदोई और बाराबंकी के बच्चे आपको सूतपुत्र पढ़ेंगे। राजमुकुट लेखक जो आपके हैं व्यथित हृदय, राजमुकुट कानपुर, बुलंदशहर, मथुरा, बस्ती, मिर्जापुर, देवरिया, बांदा और रामपुर के बच्चे राजमुकुट पढ़ेंगे, ठीक है। अब इसके बाद जो है सामान्य हिंदी के खंड खा में आपको संस्कृत में कितने, मात्र छह चैप्टर पढ़ने हैं, चार नहीं पढ़ने हैं। वंदना, प्रयागा, सदाचार, उपदेशा, हिमालय, गीतामृतम, लोभा पापस्य कारणम, मात्र इतने छह पाठ पढ़ने हैं, ठीक है।
बस इतना ही आपको पढ़ना है। अगर आपको इस सिलेबस की पीडीएफ को डाउनलोड करना है तो मॉडल पेपर डॉट इन्फो पर जाएंगे, होम पेज पे आपके 9 10 11 12 लिखा दिखाई देगा, क्लास 11 पे आप क्लिक कर लेंगे तो आपको ये मिल जाएगा। ठीक है, सिलेबस आप अपना सामान्य हिंदी के सामने क्लिक करके आपको ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर लेना है। शेयर कर दीजिए एक बार, और आराम से 6 बजे शाम को आपकी Live Classes चलती हैं तो आप आराम से देखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।